तन को पवित्र करना इश्नान खुदी करना पड़ेगा यहां कोई नियम है क्या मेरी जगा पर आप इश्नान करो भाई किसी से पूछा गया वही आप इश्नान रोज करते हो बहले नहीं बहले क्यों बहले सूरत का पानी बचाता हूं कि यह आएंचायदा दानी महापुर्शे के सूरत जो पानी बचाई दानी रोज सनान ना इनका दा अच्छा यह पूछूं क्या सवेरे उठके कौन-कौन जल्दी इश्नान करता है वो हाथ उपर करे भाई पता तो चले अरे वाह तो इंटी पटसंतो हैं उनके लिए जोरदा करते हैं तो तन को पवित्र करना है इश्नान खुद ही करना पड़ेगा मन को पवित्र करना है तो नाम जब जोर से कहिए न अपना ही काम आएगा धन को पवित्र करना है तो दान खुद ही करना पड़ेगा जाते जाते संसार में इतना कुछ करके जाएं कम से कम कि जितना ज पोजा उठाया है, कुछ तो उतार के जाएं, कोई शेवाले, कोई देवाले बना के जाएं, कोई गवशाला, कोई अनाथ आश्रम, कोई विर्ध आश्रम, कोई हॉस्पीटल, कोई स्कूल बना के जाएं, अपना नहीं बना सकते जहां शेवाकारे चल रहें, वहां देने का भ बाबा नानक से पूछा गया था, शुब कर्मों में से स्रेष्ट दान में से शुब कर्म कौन से हैं, बाबा नानक ने दो कहे थे, बोले कुवां को दवाओ, उस समय पानी का भाव था, कि आता जाता कोई यातरी पानी पिएगा प्यास बुजाएगा जिसने कुवां कुदवाया उसको पुझ मिलेगा भले वो इस जनम में हो या शरीर त्याग चुका हो भले अपने कर्मों के कारण वो भले नीची योनी में में होका उसको पुझ वहां मिलेगा और दूसरा बाबा नानिक ने कहा था धरम शालाएं बनाओ ये उस समय की बाते हैं कि यातिरियों को जैसे ठैने के लिए एक ठिकाना मिले पुन्य मिलेगा तो निवेदन है कुछ न कुछ जीवन में करने का भाव रखना चाहिए